arvind Kejriwal की चुनरी में दाग लगते ही जा रहे हैं। दो दाग कल भी लगे हैं और arvind Kejriwal जी कह रहे हैं, लागा चुनरी में दाग, छुपाऊं कैसे, जनता के बीच में मैं जाऊं कैसे। कल सर्वोच्च न्यायालय ने बड़ी सख्त टिप्पणी करी है और सबसे पहले मैं ये बताना चाहूंगा कि आरआरटीएस प्रोजेक्ट है, regional rapid transport system, Delhi Ghaziabad Meerut, और ये अपने हाथ में 6 मार्च 2019 का सर्वोच्च न्यायालय का आदेश, 21 अप्रैल 2023 सर्वोच्च न्यायालय का आदेश और जो कल आदेश पारित हुआ है वो आपके समक्ष रखता हूं और ये दिखाएगा कि arvind Kejriwal कितने बड़े घोटालेबाज हैं। अपनी वैगन are तो बड़ी हो गई, लग्जरी गाड़ी में घूमेंगे, चार्टर में घूमेंगे, मैं बड़ा बंगला नहीं लूंगा, शीश महल बन गया, करोड़ों का घोटाला वहां किया। तुष्टिकरण करने के लिए, भत्ता देने के लिए रुपया है, लेकिन जनता की सहूलियत, जनता का हित हो जाए, वो इनको अच्छा नहीं लगता है। arvind Kejriwal करेंगे भ्रष्टाचार, जनता रहेगी लाचार, यही इनकी प्रेरणा है। ये आंकड़े बड़े ही महत्वपूर्ण हैं और ये सारे के सारे मैं ऑर्डर से ही पढ़ रहा हूं। दिल्ली मेरठ का ये कॉरिडोर करीब 82 किलोमीटर का है और दिल्ली से मेरठ 60 मिनट में आम जनता दूरी तय कर लेगी। इसकी कुल लागत 31,632 करोड़ रुपए, जिसमें अब तक केंद्र सरकार अपना पूरा योगदान दे चुकी है। और ये 2019 में लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश को 5,828 करोड़ रुपए देने थे। उत्तर प्रदेश में हमने देखा किस तरह से सरकार है जो जनता की चिंता करती है, वो रुपया भी उत्तर प्रदेश की सरकार ने दिया 5,828 करोड़।
दिल्ली के हिस्से में 1138 करोड़ था, केवल 1138 करोड़। arvind Kejriwal जी की सरकार से कहा गया कि ये जमा कराई है। arvind Kejriwal जी अपने शराब के व्यापारी मित्रों की चिंता करते हैं, अपना शीश महल बनाते हैं और एक तुलनात्मक बात रखना अति आवश्यक है। तीन वर्ष में arvind Kejriwal कट्टर बेईमान घोटालेबाज वसूली सरकार ने अपना महिमा मंडन करने के लिए 1106 करोड़ रुपए के इश्तिहार दे डाले। Advertisements of 1106 crore in the last three years have been released by the most dishonest, the most corrupt leader in India, Mr. Arvind Kejriwal, in the last three years. Now, question has to be asked that on one side, your contribution for the RRTS project was 1138 crores. And you have repeatedly told the Honorable Supreme Court that we do not have the money. मेरे पास तो रुपया है नहीं। और 1106 करोड़ रुपए उसी समय आप अपना महिमा मंडन करने के लिए इश्तिहार में इस्तेमाल करते हैं।